हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech2wake में। आप सभी को पता ही है मेरा यूट्यूब चैनल Tech2wake है। आप इस चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है मनरेगा job card से संबंधित। फ्रेंड्स, यदि आपको मनरेगा में किसी भी श्रमिक का job card delete करना है, देखिए फ्रेंड्स, वैसे तो job card बिना किसी कारण के डिलीट नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ स्थितियां होती है जिनके आधार पर ग्राम Panchayat job card को डिलीट कर सकती है। तो इसके मैं आपको व्यवहारिक और सैद्धांतिक दोनों पक्ष बताऊंगा फ्रेंड्स कि किसी भी मनरेगा के किसी भी job card को कैसे मनरेगा पोर्टल से डिलीट करना है। फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले कंडीशन तो ये होती है कि वो व्यक्ति, वो श्रमिक परिवार जिसका कि आप job card delete करने वाले हैं फ्रेंड्स, उस परिवार ने कहीं शहर में पलायन कर लिया हो या फिर वो गांव से शहर में रहने लगे हों। पहली कंडीशन ये होती है फ्रेंड्स। दूसरी कंडीशन ये होती है कि वे श्रमिक के स्वयं चाहते हैं कि हमें अब हमारा job card नहीं रखना है, वे स्वयं अपना job card delete करवाना चाहते हैं। उसके बाद तीसरी कंडीशन ये होती है फ्रेंड्स कि कई बार ऐसा होता है कि किसी एक श्रमिक का दो तीन अलग अलग job card बन जाता है फ्रेंड्स, तो ऐसी स्थिति में भी डुप्लीकेट job card को हमें डिलीट करना होता है। तो इस तरह से कुछ कंडीशन होती है फ्रेंड्स जिनके आधार पर आप मनरेगा के job card को डिलीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, मनरेगा के job card को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको ग्राम सभा जब आपकी Panchayat में होती है, मान लीजिए आप आप आज की डेट में आज आ, आप आज की डेट में मान लीजिए job card को डिलीट करने वाले हैं, तो जो लास्ट ग्राम सभा आपकी हुई थी फ्रेंड्स, उस ग्राम सभा में एक प्रस्ताव ले लेना है कि भाई इस श्रमिक का नाम ये है, job card नंबर ये है, इनका job card निम्न कारणों से डिलीट किया जाता है। तो इस तरह का आप एक प्रस्ताव ले लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आप अपने ग्राम Panchayat लॉगिन से उस job card को आपको डिलीट करना होगा। तो चलिए आगे की प्रोसेस में आपको बताता हूँ कि आपको job card मनरेगा पोर्टल से कैसे।
इसके लिए डिलीट करें।
हम आ चुके हैं अपने क्रोम ब्राउज़र में, और क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद आपको सर्च में टाइप करना है N R E G A NREGA. Type करने के बाद आपके सामने NREGA dot N I C dot I N वाली इस तरह की वेबसाइट ओपन होकर आएगी। फ्रेंड्स आपको सिंपली इस वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। नरेगा की वेबसाइट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने नरेगा की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होकर जाएगी। आपको कोरोना गाइडलाइन को यहाँ से कट कर देना है। उसके बाद आप देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखेंगे एक ऑप्शन आपको यहाँ पर क्विक एक्सेस वाला दिखाई दे रहा है। तो सिंपली आपको इस क्विक एक्सेस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और उसके बाद panchayat GP P S Z P login वाले ऑप्शन पे सिंपली आपको क्लिक कर लेना है। फ्रेंड्स इस Panchayat वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नई विंडो ओपन होकर जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स आगे की प्रोसेस, फर्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का Panchayat वाला ऑप्शन दिखाई देगा।
फ्रेंड्स
सिंपली आपको इस फर्स्ट वाले ऑप्शन ग्राम Panchayat वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए हमने ग्राम Panchayat वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लिया है। ग्राम Panchayat वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह के चार ऑप्शन दिखाई देंगे। तो आपको सिंपली यहाँ से इस डेटा एंट्री वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है फ्रेंड्स। तो चलिए हमने डेटा एंट्री वाले ऑप्शन पे सिंपली क्लिक कर लिया है। डेटा एंट्री वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके फ्रेंड्स आ, सभी स्टेट इंडिया में जितने भी स्टेट हैं सारे स्टेट ओपन होके जाएंगे। आप जिस भी स्टेट में लॉगिन करना चाहते हैं सिंपली आपको यहाँ से अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है फ्रेंड्स। ये ऑल इंडिया डिटेल है, आप चाहे किसी भी स्टेट में रहते हो आप ये इस तरह से जॉब कार्ड डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर से स्टेट आपका बाय डिफॉल्ट आ जाएगा। फाइनेंशियल ईयर आपको वर्तमान ईयर सेलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक, अपनी Panchayat, यूजर आईडी, पासवर्ड, इस वाले कैप्चा को इस वाले बॉक्स में फिल करने के बाद आपको सिंपली लॉगिन कर देना है। तो चलिए फ्रेंड्स आगे की प्रोसेस में आपको लॉगिन करने के देखिए फ्रेंड्स लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा फ्रेंड्स, आप यहाँ से देख सकते हैं।
बाद।
तो चूंकि हमें फ्रेंड्स मनरेगा पोर्टल से जॉब कार्ड को डिलीट करना है तो इसके लिए आपको आप सिंपली डी वन वाले रजिस्ट्रेशन एंड जॉब कार्ड वाले ऑप्शन पे करेंगे क्लिक। तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर ओपन होके जाएंगे आ जाएंगे। आप यहाँ पर सेकंड में देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन एंड जॉब कार्ड वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो सिंपली आपको इस फर्स्ट वाले ऑप्शन रजिस्ट्रेशन में इस डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए हमने डिलीट वाले रजिस्ट्रेशन डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। रजिस्ट्रेशन में डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से विलेज सेलेक्ट कर लेना है। विलेज सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स वे सारे आपके सामने श्रमिक जॉब कार्ड ओपन होके जाएंगे जिन जॉब कार्ड को आप डिलीट करना चाहते हैं फ्रेंड्स यहाँ से आप देख सकते हैं सारे जॉब कार्ड की डिटेल ओपन होके जाएगी। आप यहाँ से पहले से ही आपको जॉब कार्ड नंबर लिख के रख लेना है ताकि आपको यहाँ पर प्रॉब्लम ना हो और आप नंबर सेलेक्ट कर सकें। तो चूँकि यहाँ से जॉब कार्ड के हिसाब से फ्रेंड्स ये डिलीट होते हैं जॉब कार्ड नंबर के हिसाब से। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आप जो भी जॉब कार्ड सेलेक्ट करेंगे डिलीट करने के लिए तो उसमें यहाँ पर जॉब कार्ड धारी का नाम आ जाएगा, हाउस नंबर आ जाएगा, फादर का नाम आ जाएगा, किस डेट को जॉब कार्ड बना वो यहाँ पर आ जाएगा, कैटेगरी आपको दिख जाएगी और ये एपिक नंबर होता है फ्रेंड्स, वोटर आईडी नंबर, वो आपको यहाँ से दिख जाएगा। इस जॉब कार्ड में कितने मेंबर ऐड है फ्रेंड्स आपको यहाँ से ये डिटेल दिख जाएगी, उनकी एज दिख जाएगी और आप देख सकते हैं यहाँ से। उसके बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ पर फ्रेंड्स मेन ऑप्शन जो दिखेगा रीज़न ऑफ डिलेटेशन, आप किस कारण से इस जॉब कार्ड को डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको friends one two three four five six six reason यहाँ पर दिखेंगे फ्रेंड्स जिनके आधार पर आप किसी जॉब कार्ड को डिलीट कर सकते हैं। देखिए सबसे पहला रीज़न हम देखते हैं migrated non existence in panchayat. मैं आपको फ्रेंड्स पहले ही बता चुका हूँ कि जो व्यक्ति गांव छोड़ के किसी शहर में चले जाते हैं या फिर माइग्रेंट हो जाते हैं फ्रेंड्स, तो ऐसी स्थिति में भी जॉब कार्ड डिलीट किया जा सकता है। तो पहला ऑप्शन ये हो गया फ्रेंड्स। जैसे किसी का डुप्लीकेट जॉब कार्ड बन गया है फ्रेंड्स, जैसे मान लीजिए दो डबल डबल जॉब कार्ड हो गए फ्रेंड्स किसी एक परिवार के या फिर एक व्यक्ति के उसी नाम से, तो फिर ऐसी स्थिति में भी आप जॉब कार्ड को डिलीट कर सकते हैं डुप्लीकेट वाले ऑप्शन से। उसके बाद आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये फेक जॉब कार्ड, यानी कि किसी ऐसे व्यक्ति का जॉब कार्ड बन गया है या किसी ऐसे नाम के व्यक्ति का जॉब कार्ड बन गया है जो गांव में ही नहीं रहते, ऐसे नाम का व्यक्ति कोई गांव में नहीं रहता, या फिर किसी बाहर के गांव के व्यक्ति का जॉब कार्ड बन गया है किसी कारणवश, तो इस तरह से ये फेक के जॉब कार्ड की कैटेगरी में आएंगे फ्रेंड्स। उसके बाद आप देख सकते हैं इनकरेक्ट job card, यदि किसी परिवार का गलत जॉब कार्ड बन गया है या फिर नाम वगैरह सही नहीं है, सारे डिटेल सही नहीं है, तो इस तरह से आप ये इनकरेक्ट इनकरेक्ट की श्रेणी में आएंगे फ्रेंड्स। और नॉट विलिंग टू वर्क, यानी कि कार्य करने की इच्छा नहीं है, तो यानी कि श्रमिक स्वयं चाहते हैं कि हमारा जॉब कार्ड डिलीट किया जाए, काम नहीं करना चाहते इस तरह से। और उसके बाद फ्रेंड्स विलेज बिकम अर्बन, यानी गांव से शहर की ओर पलायन कर चुके हैं, तो इस तरह से ये डिटेल है फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए हम कोई भी एक रीजन यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। रीजन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर वेट करना है फ्रेंड्स, वेट वाला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, वेट कर लेंगे फ्रेंड्स। उसके बाद आपको यहाँ से यहाँ पर आप देखेंगे फ्रेंड्स डिलीटेशन की आपको यहाँ पर डेट, आप जिस तारीख को डिलीट कर रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ से आप यहाँ अपनी उस डेट को यहाँ पर टाइप कर देंगे फ्रेंड्स, जिस भी डेट को आप डिलीट कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर वार्निंग में आप देखेंगे clicking of delete button will delete the registration number, ये जॉब कार्ड फ्रेंड्स, ये रजिस्ट्रेशन नंबर फैमिली डिटेल्स यानी कि ये रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ से डिलीट हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद ये सारी डिटेल फिल करने के बाद आप ये सेव करने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से इसे इस डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स दो से चार सेकंड में आपका जॉब कार्ड फाइनली यहाँ से डिलीट हो जाएगा। फ्रेंड्स मैं इसे डिलीट नहीं कर रहा हूँ, मैं सिंपली आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ से आप डिलीट करेंगे तो फाइनली आपका जॉब कार्ड डिलीट हो जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पर मेरे पास डिलीट करने लायक कोई जॉब कार्ड नहीं है, वरना आपको बता देता। तो यहाँ से आप डिलीट वाले ऑप्शन पे करेंगे तो फाइनली आपका जॉब कार्ड डिलीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।